एक Ball पर तेरह रन। Yashasvi ने रचा इतिहास, ऐसा करने वाले पहले बल्लेबाज बने। भारत और zimbabwe के बीच पाँच मैचों की T20 सीरीज का आखिरी मैच 15 जून को हरारे में खेला गया। इस मुकाबले में Yashasvi jaiswal कुछ खास नहीं कर सके और पाँच गेंदों का सामना करते हुए 12 रन बनाए। हालाँकि इस छोटी सी पारी के दौरान भी Yashasvi ने इतिहास रच दिया। Yashasvi ऐसे पहले बल्लेबाज बन गए हैं जिन्होंने किसी T20 इंटरनेशनल मैच की पहली लीगल गेंद पर 12 रन बनाए। दरअसल Sikandar Raza ने मैच की पहली गेंद फुलटॉस फेंकी जिस पर Yashasvi ने छक्का लगाया। उस गेंद को अंपायर ने नो बॉल करार दिया। फिर फ्री हिट बॉल को भी Yashasvi ने छह रनों के लिए भेजा, यानी एक लीगल गेंद पर कुल 13 रन बने, जिसमें 12 रन Yashasvi के खाते में गए। हालाँकि Yashasvi फिर कुछ खास नहीं कर पाए। उसी ओवर में Sikandar Raza ने उन्हें क्लीन बोल्ड कर दिया। बता दें कि zimbabwe के खिलाफ पांचवें T20 मैच में ऋतुराज गायकवाड़ और खलील अहमद को मौका नहीं मिला। उनके स्थान पर रियान पराग और मुकेश कुमार खेलने उतरे। Shubman Gill की कप्तानी वाली भारतीय टीम पहले ही T20 सीरीज में अजय बढ़त ले चुकी थी। दोस्तों, Yashasvi की दमदार बैटिंग पर अपनी राय कमेंट में लिखे। धन्यवाद।